जल्दी रामभूमी मामले में कोट अपना फैसला सुनाने वाले है जिसके चलते सभी नागरिक शान्तिय और विवस्ता बनाए इसी बात के चलते एहमद नगर के कुपरगाउ तैसिल ठाने के इंचाज राकेश मानगाउ करने एक मिटिंग का आयजिन किया था इस मौके पर तैसिल के सभी जिम्मेदार नागरिक मौजुद थे रामभूमी का फैसला अदालत कभी भी किसी भी समय सुना सकती है अदालत के फैसले के कारण किसी भी तरह की कोई परिशनी ना हो कोट जो भी फैसला दे वो दोनों समाज के लोगों को कबूल हो कोई भी समाज इस फैसले के खिलाफ जाकर कोई गलत कदम ना उठाए इस बात के जिम्मेदारी हम सब पर है साथ सभी लोग से शांतिता बनाय रखने की अपिल भी मांगाव करने की है